हे सेल्स, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी और सबकी लाइफ भी काफी मजेदार चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो भाई अटेंशन अटेंशन अटेंशन, मेरे 9th grader सारे प्यारे प्यारे से आपके स्ट्रेट ए स्टूडेंट्स, मीनिंग जो आपके टॉपर स्टूडेंट्स हैं वो आपके NCERT टेक्स्ट बुक्स को कैसे रीड करते हैं, आज मैं आपको यही बताऊंगी। क्यों? क्योंकि सब टीचर्स से आपने सुना होगा कि आपकी NCERT text books must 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 पढ़ने वाली बुक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको NCERT टेक्स्ट बुक से एग्जैक्टली पढ़ना कैसे है, और ये चीज़ आपके हर एक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई होती है, सिर्फ बायो के लिए अप्लाई नहीं होगी। तो मेक श्योर जरूर करना कि आप इसको स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर चेकआउट करो, क्योंकि ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। भाई पता तो चले कि NCERT टेक्स्ट बुक को आपको यूटिलाइज एक्चुअली में कैसे करना है। काफी अच्छी बुक्स हैं, आपको अच्छे से पढ़नी है। अब भाई चलो तो let's start our session without wasting our time. लेकिन उससे पहले अब मैं ये बता दूं कि भाई NCERT टेक्स्ट बुक्स रीड तो कर लोगे, लेकिन जब NCERT टेक्स्ट बुक्स के exercise questions, in text question और एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की बारी आएगी तब क्या करोगे? तो इस चीज के लिए vedantu आपके लिए लेकर के आए NCERT सॉल्यूशंस आपके क्लास 9th और 10th students दोनों के लिए। तो जो भी बच्चा NCERT पे फोकस कर रहा है, पढ़ना शुरू कर चुका है, उनको अगर NCERT के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इन टेक्स्ट हो, एक्सरसाइज हो, तो वो सारे ही क्वेश्चंस vedantu के प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आपको इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, जहां पे आपको कुछ इस तरीके का लिंक दिखेगा NCERT सोल्यूशन का। जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो एक एक्सेल शीट ओपन होकर के आएगी, जिस एक्सेल शीट को एक्सेस करने के लिए बस आपको लॉगिन करना पड़ेगा। उसमें आपको पैसे का पेमेंट नहीं करना है, बस आपको अपना फोन नंबर ऐड करना है, फोन नंबर पे एक OTP आएगा वो ऐड करना है, बस सब कुछ हो जाएगा। और उसके बाद फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस एक्सेल शीट का फायदा उठा सकते हो, आपको एज it is अलग से कोई बुक खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मेक श्योर जरूर करना कि आप इसको एक बार चेकआउट जरूर कर लो। तो भाई एग्जैक्टली आपको NCERT की बुक पढ़नी कैसे है, आप जरा ध्यान से सुनना। सबसे पहली चीज इनिशियल रीडिंग। इनिशियल रीडिंग करने से पहले एक बार बैक एक्सरसाइजेस और इनटेक्स्ट क्वेश्चंस को रीड करना है। क्या करना है? सबसे पहले रीडिंग करने से पहले आपको क्या करना है, NCERT बुक्स में जो इनटेक्स्ट क्वेश्चंस अवेलेबल होंगे और एक्सरसाइज क्वेश्चंस अवेलेबल होंगे उनको बस एक बार रीड कर लेना है। क्यों रीड करना है? देखो, जब उस इनटेक्स्ट क्वेश्चंस को, एक्सरसाइज क्वेश्चंस को रीड करोगे ना, तब एक आइडिया लग जाएगा कि भाई ये एक्सरसाइज क्वेश्चन में ये क्वेश्चन गिवन है, तो that means ये टॉपिक क्या है, इंपॉर्टेंट है। NCERT की बुक में let me tell you एक चीज कि अगर आपने एनालाइज किया होगा तो एक्सरसाइज के क्वेश्चन और इनटेक्स्ट के जो क्वेश्चंस होते हैं वो वही क्वेश्चंस होते हैं जो टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहता है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक के ही उसमें क्वेश्चंस लिखे होते हैं। तो ये चीज आपको इसीलिए करनी है ताकि आपको क्या पता चल जाए, आपके उस चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पता चल जाएं। तो where you have to start from, First start your reading with the exercise question. एक बार एक्सरसाइज क्वेश्चन रीड कर लिए, आपको पता चल गया कि ये टॉपिक से पूछा गया है। अब भाई जब अब NCERT की बुक को रीड करना स्टार्ट करो। NCERT बुक को जब रीड करोगे तो हाथ में पेंसिल या फिर एक हाईलाइटर जरूर लेकर के रखना, क्योंकि भाई जैसे ही आप रीडिंग करना स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले आपको उनके क्या हेडिंग्स को अच्छे से पढ़ना है। जब आपने हेडिंग से एक बार रीड कर ली और फिर उसका कंटेंट रीड करना स्टार्ट करना है, और कंटेंट में जो भी वर्ड आपको हाईलाइटेड दिखेगा उसको क्या कर देना है, पेंसिल की हेल्प से या फिर हाईलाइटर की हेल्प से क्या करना है, अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन करने के बाद जब आप एक पर्टिकुलर टॉपिक खत्म कर दोगे तो एक पर्टिकुलर टॉपिक खत्म होने के बाद ना NCERT की बुक में उसी के ही इनटेक्स्ट क्वेश्चंस गिवन रहते हैं, उसी पर्टिकुलर टॉपिक के इनटेक्स्ट क्वेश्चंस गिवन रहते हैं। अब भाई उस इनटेक्स्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करने का ट्राई करो कि भाई जो तुमने रीड किया वो रीड करके क्या तुम क्वेश्चंस ठीक से सॉल्व कर पा रहे हो, और अगर तुम क्वेश्चंस ठीक से सॉल्व कर पा रहे हो that means तुमने NCERT की रीडिंग बहुत अच्छे से करी है। तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले चेक कर लो कौन कौन से एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं, उसमें से टॉपिक अपने पास नोटबुक में नोट कर लेना कि ये सारे टॉपिक से ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उसके बाद NCERT को फर्स्ट पेज से रीड करना स्टार्ट करना है, हेडिंग्स को ठीक से पढ़ना है, अंदर के कंटेंट को ठीक से पढ़ करके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनको पेंसिल की हेल्प से या फिर हाईलाइटर की हेल्प से क्या करना है, अंडरलाइन कर देना है, मार्क कर देना है कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और फिर जब आप एक पर्टिकुलर टॉपिक खत्म कर देते हो ना, तो NCERT बुक की एक खासियत है कि एक पर्टिकुलर टॉपिक खत्म होने के बाद उसके इनटेक्स्ट क्वेश्चंस गिवन रहते हैं। उन इनटेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करना कि तुमसे वो क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं कि नहीं, और अगर वो क्वेश्चन तुमसे सॉल्व हो रहे हैं तो तुम भाई राइट डायरेक्शन में हो, तुम अच्छे से रीड कर रहे हो। और अगर वो क्वेश्चन तुमसे सॉल्व नहीं हो रहे तो तुम समझ जाओ तुमने ठीक से रीडिंग नहीं करी है। और once you complete your whole chapter thorough reading, with thorough reading, उनकी एक्सरसाइज को सॉल्व करने की कोशिश जरूर करना, आपको सच में आइडिया लग जाएगा कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन मुझसे सॉल्व हो रहा है, that means मैंने प्रॉपर अच्छे से रीड किया हुआ है टॉपिक। ठीक है, अब ये रीड करने के बाद जब स्कूल से पढ़ करके आ रहे होगे ना, उसके बाद NCERT की बुक उठाना और उस बुक की हेल्प से क्या करना है, notes बनाने हैं। अब भाई notes आप लोग नहीं बनाते हो, पता है क्या होता है notes ना बनाने से? notes ना बनाने से जब लास्ट में जब एग्जाम आता है ना, और एग्जाम में आपके पास खुद के अपने notes नहीं होते जिसमें आपने अपने अकॉर्डिंग, अपने सोचने की, अपने समझने की तरीके से वो notes नहीं बनाए होते, तो भाई रिविजन करने में मस्त परेशानी होती है, क्योंकि रिविजन करने के टाइम पे आप पूरी बुक रीड नहीं करने बैठोगे, सिर्फ वो notes को रिवाइज करोगे जो आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में बनाना हुआ है, जो बनाए हैं आपने, इसीलिए आपके सारे टीचर्स आपको notes बनाने पे इसीलिए इतना फोकस करते हैं, क्योंकि यही notes at the end of the session में या at the end of the chapter में आपको रीड करने में, आपको रिवाइज अप करने में हेल्प करते हैं। तो भाई पहला स्टेप क्या हुआ, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस अच्छे से रीड कर लेना, टॉपिक्स नोट कर लेना कि कौन से टॉपिक में से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया, नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद NCERT की बुक को खोल करके रीड करना स्टार्ट करना, जिसमें हेडिंग्स पे भी बहुत अच्छे से ध्यान देना है। मीनिंग नहीं पता डिक्शनरी लेकर के मीनिंग लिख लो उसकी। उसके बाद अंदर का कंटेंट पढ़ने के टाइम पे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको अपने तरफ से लग रहा है उसको पेंसिल से हाईलाइट अप कर दो, हाईलाइटर से हाईलाइट कर दो, और धीरे धीरे करके एक टॉपिक खत्म करते ही इंटेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करो। और जब पूरा चैप्टर खत्म हो जाए तो टॉपिक के एक्सरसाइज क्वेश्चन जरूर सॉल्व करो। वहां से आपकी एक कॉम्पिटेंसी, अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप होगी कि हाँ मैंने सच में चैप्टर अच्छे से पढ़ा है और मुझसे ये क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। और notes आपको साइड बाय साइड नहीं बनाने, एक बार जब थॉरो रीडिंग कर ली आपने और लास्ट में जब स्कूल से पूरा पढ़ करके आओगे फिर बुक उठा करके फिर notes बनाने हैं, ठीक है। notes आपको अपने उस टाइम पे बनाने हैं जब आप पूरी पढ़ाई कर चुके होगे, क्योंकि notes बनाने में ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है। notes ऐसे क्रिस्प होने चाहिए जो आपको रिविजन में हेल्प करे, ठीक है। और NCERT के बुक्स को रीड अप करने के लिए तो भाई आपकी सारी टीचर्स बोलती हैं, रिवीजन करने के लिए भी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए भी आपकी सारी टीचर्स बोलती हैं। Remember, they will help you in your exam preparation and make the process hassle free. Keep studying and keep rocking. तो भाई समझ में आया कि आपको NCERT books को यूटिलाइज कैसे करना है। प्लीज मेक श्योर जरूर करना कि आप जब भी NCERT की बुक को पढ़ने बैठो तो इसी तरीके से आपको NCERT की बुक को पढ़ना है। जो भी क्वेश्चन का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है, जो भी वर्ड का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है, उसको पेंसिल से जरूर लिख लेना अपने पास में, ठीक है। तो बस अब जाते जाते क्या करना है, आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, क्योंकि ऐसे ही सारे अमेजिंग सेशंस के आपको नोटिफिकेशन इसी टेलीग्राम चैनल पे अपडेटेड मिलेंगे। और अगर आपको मुझे पर्सनली फॉलो करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, खुशबू_भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। तो बस जाते जाते क्या कर दो, सेशन को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि उनका भी क्लास 9th में भला हो जाए। एंड अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो बाय एंड टेक केयर।